वर्तमान समय में स्किन रैशेज या त्वचा के चकत्तों से हर कोई पीड़ित हो रहा रहा है। त्वचा पर घाव या धब्बों के व्यापक विस्फोट को रैशेज के रूप में परिभाषित किया जाता है। स्किन रैश की स्थिति में त्वचा पपड़ीदार, ऊबड़-खाबड़, खुजलीदार या चिड़चिड़ी हो सकती है। चकत्ते या रैशेज चिकित्सा के क्षेत्र में एक बहुत व्यापक शब्द है। चकत्ते दिखने में बहुत भिन्न हो सकते हैं और इसके कई संभावित कारण होते हैं। कारणों और लक्षणों में विविधता के परिणामस्वरूप इसके उपचार की एक विस्तृत श्रृंखला तैयार की जाती है। इस लेख में आप जानेंगे कि त्वचा के चकत्ते क्या है, इनके कारण, लक्षण, इलाज और बचाव के उपाय के बारे में। स्किन रैशेस क्या है? त्वचा के रंग या बनावट में असामान्य परिवर्तन को चकत्ते कहते हैं। यह आमतौर पर त्वचा की सूजन के परिणामस्वरूप उत्पन्न होते हैं। त्वचा पर चकत्ते ड्राई, नम, ऊबड़ खाबड़, स्मूथ, क्रैक या फफोले के रूप में उत्पन्न हो सकते हैं। इसके अलावा यह दर्दनाक, खुजली वाले और अलग रंग के भी हो सकते हैं। शरीर पर चकत्ते या धब्बे उत्पन्न होना एक आम लक्षण है जो उनके बीमारियों को संदर्भित करता है। कुछ सामान्य प्रकार के रैशेज चकत्ते में COVID 19 rash, eczema, eczema, poison ivy rash, poison ivy rash, hives hives शामिल हैं। FUNGAL, बैक्टीरिया, परजीवी या वायरल संक्रमण भी त्वचा पर चकत्ते उत्पन्न होने का कारण बन सकते हैं। स्किन रैश चकत्ते संक्रामक और गैर संक्रामक दोनों प्रकार के हो सकते हैं। रैश या चकत्ते शरीर के सिर्फ एक छोटे से हिस्से में उत्पन्न हो सकता है या यह एक शरीर के बड़े क्षेत्र को कवर कर सकता है। चकत्ते दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रभावित करते हैं। कुछ चकत्ते उपचार के बगैर अपने आप ठीक हो जाते हैं, जबकि कुछ का इलाज घर पर किया जा सकता है, लेकिन कुछ अधिक गंभीर स्थितियों में इसका इलाज काफी मुश्किल हो जाता है। चकत्ते के सामान्य प्रकार। कुछ सामान्य प्रकार के स्किन रैशेस के उदाहरणों में शामिल है डायपर दाने, FUNGAL INFECTION जैसे दाद, जॉक खुजली, एथलीट फुट, वायरल रैश जैसे cold sores, fever blister, shingles shingles, herpes herpes, छोटी माता रूबेला, डर्मेटाइटिस। त्वचा पर चकत्ते के सामान्य कारण। स्किन एलर्जी, कुछ बीमारियां और दवाओं की प्रतिक्रिया सहित चकत्ते के अनेक संभावित कारण हो सकते हैं। बैक्टीरियल, FUNGAL, वायरल या परजीवी संक्रमण के कारण भी चकत्ते उत्पन्न हो सकते हैं। त्वचा पर चकत्ते उत्पन्न होने के कुछ संभावित कारणों में निम्न को शामिल किया जा सकता है, जैसे त्वचा पर चकत्ते का कारण कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। चकत्ते के सबसे आम कारणों में कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस को शामिल किया जाता है। किसी वस्तु या पदार्थ के संपर्क में आने पर त्वचा की प्रतिक्रिया के परिणामस्वरूप कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस की स्थिति उत्पन्न होती है। इस स्थिति में त्वचा पर लाल धब्बे, सूजन, खुजली जैसे लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं।
चकत्ते के इलाज के लिए डॉक्टर को कब दिखाएँ? यदि स्किन रैश घरेलू उपचार से दूर नहीं होते हैं तो आप डॉक्टर की सहायता ले सकते हैं। यदि आप चकत्ते रशेस के अलावा अन्य लक्षणों का अनुभव कर रहे हैं तो यह किसी बीमारी का संकेत हो सकता है। इस स्थिति में आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। त्वचा पर चकत्ते उत्पन्न होने के साथ साथ निम्न लक्षण का अनुभव होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाएँ। चकत्ते प्रभावित क्षेत्र में दर्द का बढ़ना, गले में जकड़न या खुजली महसूस होना, सांस लेने में तकलीफ होना, चेहरे या हाथ पैरों में सूजन आना, चार डिग्री फ़ारेनहाइट अड़तीस डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक का बुखार, चक्कर आना, गंभीर सिर दर्द या गर्दन दर्द होना, बार बार उल्टी या दस्त होना, जोड़ों का दर्द इत्यादि। त्वचा पर चकत्ते का घरेलू उपचार skin rash home remedies in Hindi. त्वचा पर चकत्ते कई रूपों में उत्पन्न हो सकते हैं और इनके विकसित होने के अलग अलग कारण भी हो सकते हैं। फिर भी कुछ घरेलू उपाय अपनाकर सभी प्रकार के चकत्ते से राहत प्राप्त की जा सकती है। स्किन रैशेस की स्थिति में असुविधा को कम करने के लिए निम्न उपाय अपनाए जा सकते हैं। चकत्ते ड्राई होने की स्थिति में बिना गंध वाले मॉइस्चराइजर का उपयोग करें। त्वचा में जलन और खुजली उत्पन्न करने वाले सौंदर्य प्रसाधन या लोशन का उपयोग न करें। संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए चकत्ते को खरोंचने से बचें। हल्के साबुन का प्रयोग करें, सुगंधित साबुन का इस्तेमाल करने से बचें। प्रभावित त्वचा को गर्म पानी से धोने से बचें। जहां तक हो सके चकत्ते को खुला रखें। इसे कपड़े या बैंडेज से कवर न करें। स्किन रैश को सूखा न रगड़ें, खुजली होने पर इसे थपथपाएं। खुजली को कम करने के लिए कोर्टिसोन क्रीम का उपयोग किया जा सकता है। कैलामाइन लोशन या मेडिसिन कुछ प्रकार के चकत्ते से राहत प्रदान करने में सहायक होता है, जिनमें शामिल है poison ivy rash, chicken pox और पॉइजन ओक रैश। यदि चकत्ते हल्के दर्द का कारण बनते हैं तो आप डॉक्टर की सिफारिश पर एसिटामिनोफेन या इबुप्रोफेन का सेवन कर सकते हैं। दलिया स्नान करें, यह एक्जिमा या सोराइसिस से होने वाले रैशेस से जुड़ी खुजली को शांत करने का उत्तम उपाय है। अगर आप रैशेस के साथ साथ डैंड्रफ की समस्या से ग्रस्त है तो अपने बालों और स्कैल्प को नियमित रूप से डैंड्रफ शैम्पू से धोएं।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।